ये तस्वीरें बरेली की है। हाथों में झंडा लिए युवक अपने त्योहार पे जुलूस निकालना चाहते हैं, लेकिन वहां मौजूद दूसरे तबके के लोग ये दावा करते हैं कि हम अपने घरों के आगे से इन्हें नहीं गुजरने देंगे। मामला इतना बढ़ जाता है कि आधी रात को यूपी पुलिस के बड़े बड़े अधिकारियों को पहुंचना पड़ता है। तस्वीरों में आप साफ देख सकते हैं कैसे पुलिसकर्मी भी भीड़ में घुसने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहे हैं। करीब 11 घंटे तक पुलिस के जवान भागा दौड़ी करते हैं, जिसके बाद दो नई बातें पता चलती हैं। पहली कहानी ये कि कांवड़ यात्रा के दौरान हिंदू पक्ष को नूरी मस्जिद के सामने से यात्रा नहीं निकालने दी गई थी, इसीलिए अब उस बात का बदला जुलूस रोक कर लिया जा रहा है। जबकि दूसरी कहानी इससे भी बड़ी थी और वो थी कि नई परंपरा की शुरुआत, जिसके लिए योगी आदित्यनाथ ने साफ साफ मना किया है। मुहर्रम हो या ईद या फिर बारावफात, हर बार योगी आदित्यनाथ का आदेश यही होता है कि कोई नई परंपरा की शुरुआत नहीं होगी। लेकिन बरेली में ऐसा हो रहा था। यूपी तक अपनी रिपोर्ट में ये दावा करता है, प्रशासन ने जुलूस के परंपरागत रास्ते को बंद कर दिया क्योंकि बीते साल इसी रास्ते को लेकर बड़ा विवाद हुआ, इसीलिए इस बार प्रशासन अलर्ट मोड पर था। हिंदू पक्ष ने यह कहकर विवाद खड़ा कर दिया, हम नई परंपरा की शुरुआत नहीं करने देंगे। जबकि कई मौलाना ये दावा कर रहे हैं कि हमारे पास परमिशन लेटर है। अब सवाल यह है कि प्रशासन ने जब अनुमति दी थी तो फिर विरोध किस लिए खड़ा हुआ? क्या कहानी में कोई झोल है? हमने जब थोड़ी और पड़ताल की तो पता चला बरेली के नवादा में पहले मुस्लिम पक्ष के लोग इकट्ठा हुए थे। उसके बाद रात तकरीबन आठ बजे उन्होंने जुलूस निकालना शुरू किया। जैसे ही जुलूस मौर्य वाली गली की ओर बढ़ी, हिंदू पक्ष के पुरुष और महिलाएं सड़क पर बैठ गई और जब प्रशासन पहुंचा तो उन्होंने साफ कहा कि अगर इधर से जुलूस निकलने दिया तो हम सामूहिक तौर पर पलायन कर जाएंगे। अब योगी राज में हिंदुओं को पलायन पर मजबूर होना पड़े तो क्या होगा, आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं, क्योंकि कैराना का दर्द ना तो योगी आदित्यनाथ भूले होंगे और ना ही वहां रहने वाले लोग। इसीलिए दोनों पक्षों को मनाने में पुलिस घंटों तक जुटी रही। आखिर में ग्यारह घंटे बाद रास्ता खाली कराने पर सहमति बनी। हालांकि ये पहली बार नहीं है जब हिंदुओं ने इस तरह के पलायन की चेतावनी दी, बल्कि पिछले महीने भी ऐसी खबर बरेली से सामने आई थी, जहां हाथों में सामूहिक पलायन का पोस्टर लिए महिलाएं पुरुष खड़े दिखाई दिए थे। उनका दावा था कि पहले जो घर विकास सक्सेना का था वो 20 साल में उसने शबनम को बेच दिया, अब ये मोहल्ला रहने लायक नहीं बचेगा, क्योंकि जहां ये मकान है उसी चौराहे पर हर साल होलिका दहन की जाती है। आखिर में मुस्लिम महिला ने ये घर किसी हिंदू को बेचने की बात कही, तब जाकर मामला शांत हुआ। लेकिन सवाल यह है कि क्या ये हिंदुस्तान में रहकर अलग ही पाकिस्तान बनाने की शुरुआत है? क्योंकि ऐसा ही रहा तो फिर दोनों समुदायों के लोगों का पहले मोहल्ला अलग अलग हो जाएगा, फिर शहर अलग अलग और धीरे धीरे हो सकता है जिला भी अलग करने की मांग उठने लगे। अभी भी इलाकों की पहचान मुस्लिम बाहुल्य और हिंदू बाहुल्य के तौर पर होती है, फिर आपसी सौहार्द का क्या होगा?
ये बात भी सच है कि एक ही पक्ष ने अपनी सौहार्द का ठेका नहीं लिया है। अगर गणेश पूजा के पंडाल में पथराव होगा और मंदिरों के आसपास माहौल बिगाड़ने की कोशिश होगी तो हर सनातनी को ठीक वैसे ही दुख होगा जैसे नुपुर शर्मा के बयान के बाद एक तबके ने आपत्ति जताई थी। अब तय आपको करना है कि कैसा हिंदुस्तान बनाना है, लेकिन बरेली की ये तस्वीर बताती है कि योगी आदित्यनाथ के राज में आखिरकार हिंदुओं ने बारावफात का रास्ता रोक कर दिखा दिया।